तो रेजिस्टर्स ऑफ रेजिस्टेंस टू ओम एन फोर ओम वन कनेक्टेट टू बैटरी विल है इसमें से कौन से ओप्षिन ठीक होंगे पहला सेम करेंट फ्लोइंग थू देम वन कनेक्टेट इन पैरलल बताइए अगर यह टू ओम और यह फोर ओम को अगर मैं पैरलल में तो क्या इसमें सेम करेंट जाएगा अच्छा पैरलल में सेम करेंट जाता है यहां से आई जाएगा आई वन इसमें चला जाएगा और इसमें कितना जाएगा आई माइनस आई वन ठीक है तो पैरलल में करेंट क्या होते हैं अलग-अलग होते हैं फिरीज में करेंट सेम होत पूपर आप चेकर थैंग मे लगा दिया है तो क्या करेंट उसमेर में सीन जाएगा बिल्कुल करेंट जाने का मतलब क्या electron स्काउद नशीक्व -, उतने ही तरींट सेंग होता है यायने कि तो भी ऑप्षण मेरे को ठीक लग रहा है है और झालब फि Right चेक侵ी कि करतें छी ऑप्शन में गरा सेमी पुटेंशल दिफ्रेंज्ब एक रॉस देम वन कनेक्टेड इन से रीज हमें बताई पॉंथि उसमार बता हुप आदे ऐसें कविए न हुटा रो समें पैरल्र आलल में पॉतेंशल डिफरेंशित quadratic इन और is wrong क्यों क्योंकि स्रीष में थांटर से प्रैइघी से अलग अलग हो ताय क्यों इसका रिजिसेंट कितन häा रवन और इसका कितने है जोला कि रिस और इसना टो में से करेंट कि असा रही है आई तो यहां का प्र्जा यांग typically पुरी तो यहां का गरंखेंस ही नर्डेंग है V1 is not equals to V2 in series V1 is not equals to V2 but I1 is equals to what I do parallel में चेक करिये parallel में potential difference same होता है और करेंग अलग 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 हो जाता है ठीक 4th option different potential difference across them when connected in parallel जब parallel में connect करेंगे तो अलग अलग potential difference होगा ये भी गलत है क्योंकि जब पैरलल में connect करेंगे तो potential difference क्या होगा सेम होगा ठीक स्वेम क्लास में काफी बात कर चुके करिए जिन्होंने क्लास नहीं करी क्लास करें जाके पहले